नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने YouTube channel पर एक audio स्टोरीज़ की सीरीज़ आरंभ करने जा रहे हैं। इसमें हम बाल कथाएँ, बाल साहित्य एवं उपन्यास और कहानियाँ, विश्व प्रसिद्ध कहानियाँ, इनकी audio सीरीज़ बनाएँगे। तो प्रस्तुत है साथियों आज की कहानी बाल साहित्य में। ये एक लोक कथा है और इस कहानी का शीर्षक है Teen Putle. महाराजा चंद्रगुप्त का दरबार लगा हुआ था। सभी सभासद अपनी अपनी जगह पर विराजमान थे। महामंत्री चाणक्य दरबार की कार्यवाही कर रहे थे। महाराजा चंद्रगुप्त को खिलौनों का बहुत शौक था। उन्हें हर रोज एक नया खिलौना चाहिए था। आज भी महाराजा के पूछने पर कि नया क्या है, पता चला कि एक सौदागर आया है और कुछ नए खिलौने लाया है। सौदागर का ये दावा है कि महाराज या किसी ने आज तक ऐसे खिलौने न कभी देखे हैं और न कभी देखेंगे। सुनकर महाराज ने सौदागर को बुलाने की आज्ञा दी। सौदागर आया और प्रणाम करने के बाद अपनी पिटारी में से Teen Putle निकालकर महाराज के सामने रख दिए और कहा कि अन्नदाता, ये तीनों पुतले अपने आप में बहुत विशेष हैं। देखने में भले एक जैसे लगते हैं, मगर वास्तव में बहुत निराले हैं। पहले पुतले का मूल्य एक लाख स्वर्ण मोहरें हैं, दूसरे का मूल्य एक हजार मोहरें हैं और तीसरे पुतले का मूल्य केवल एक स्वर्ण मोहर है। सम्राट ने तीनों पुतलों को बड़े ध्यान से देखा। देखने में कोई अंतर नहीं लगा। फिर मूल्य में इतना अंतर क्यों? इस प्रश्न ने चंद्रगुप्त को बहुत परेशान कर दिया। हार कर उन्होंने सभासदों को पुतले दिए और कहा, इनमें क्या अंतर है ये मुझे बताओ। सभासदों ने तीनों पुतलों को घुमा फिराकर सब तरफ से देखा, मगर किसी को भी इस समस्या को सुलझाने का जवाब नहीं मिला। महाराज चंद्रगुप्त ने जब देखा कि सभी चुप हैं, तो उन्होंने वही प्रश्न अपने गुरु और महामंत्री चाणक्य से किया। चाणक्य ने पुतलों को बहुत ध्यान से देखा और दरबान को तीन तिनके लाने की आज्ञा दी। तिनके आने पर चाणक्य ने पहले पुतले के कान में तिनका डाला। सबने देखा कि तिनका सीधा पेट में चला गया। थोड़ी देर बाद पुतले के होठ हिले और फिर बंद हो गए। अब चाणक्य ने अगला तिनका दूसरे पुतले के कान में डाला। इस बार सबने देखा तिनका दूसरे कान से बाहर आ गया और पुतला ज्यों का त्यों रहा। यह देखकर सभी की उत्सुकता बढ़ती जा रही थी कि आगे अब क्या होगा। अब चाणक्य ने तिनका तीसरे पुतले के कान में डाला। सबने देखा कि तिनका पुतले के मुंह से बाहर आ गया और पुतले का मुंह एकदम से खुल गया। पुतला बराबर हिल रहा है जैसे कुछ कहना चाहता हो।
महाराज चंद्रगुप्त के ये पूछने पर कि ये सब क्या है और इन पुतलों का मूल्य अलग अलग क्यों है तो चाणक्य ने उत्तर दिया, राजन, चरित्रवान सदा सुनी सुनाई बातों को अपने तक ही रखते हैं और उसकी पुष्टि करने के बाद ही अपना मुँह खोलते हैं। यही उनकी महानता होती है। पहले पुतले से हमें यही ज्ञान मिलता है और यही कारण है कि इस पुतले का मूल्य एक लाख स्वर्ण मोहरें हैं महाराज। कुछ लोग सदा अपने में ही मग्न रहते हैं, हर बात को अनसुना कर देते हैं, उन्हें अपनी वाहवाही की कोई इच्छा नहीं होती। ऐसे लोग कभी किसी को हानि नहीं पहुंचाते। दूसरे पुतले से हमें यही ज्ञान मिलता है और यही कारण है महाराज कि इस पुतले का मूल्य एक हज़ार मोहरें हैं। लेकिन कुछ लोग कान के कच्चे और पेट के हल्के होते हैं महाराज। कोई भी बात सुनी नहीं कि सारी दुनिया में शोर मचा दिया। इन्हें झूठ सच का कोई ज्ञान नहीं होता, बस मुँह खोलने से मतलब होता है। यही कारण है कि इस पुतले का मूल्य केवल एक मोहर है। महाराजा चंद्रगुप्त ये सुनकर बहुत ही प्रसन्न हुए और उन्होंने उस खिलौने वाले से जो एक लाख स्वर्ण मोहरों वाला पुतला था वो खरीद लिया और उसे सम्मानित करके अपने राज्य से खुशी खुशी विदा किया। धन्यवाद दोस्तों।